जलो अलास्ट हमने किया था पञ्जाब लैंगोइज़ और गुर्मुकी कल्चर स्टार्ट किया था हमने कुछिछ कर जिरेचर करेंगे और M違う俺 रे मोडर facts करेंगे माडर लीटरेचर मींस 1977 के बात का जो भी पंजाब कह लीटरेचर है जितने भी लिटरेचर लिटरेचर में कुछ इंपॉर्डन परस्टनालिटीज हैं फर्स लिकूप बाबा फरीद सुना इनका नाम किया सुना है नाम सुना है कहा सुना है कैसे सुना है यह सेंट थे पंजाब से रिलेटेड इनके नाम बाबा फरीद उनिवस्टी है फरीद कोट में राइट इनका टाइम पिरिएड लिख लो 1173-1275 1173-1275 इसम वाली को फिस्ट फिस्ट इनका यह सुफी सेंट सूफी सेंट एंड टीचर सूफी सेंट एंड टीचर बॉन एट कथेवाल इन मुलतान मुलतान आज पाकिस्तान में कथेवाल इन मुलतान स्वाहभ आट सक्षान एह एह एखर फ्रॉपतान सॉड मावी विफांग स्वाहभव रमा मुलतान श्ट काष्र ्डऑऄ आट सर्ओंग ऑएग लगोएग्ट थिर सेंट माव कैंने प्रेशरी थैंड घ्र देशर ट्रेजरी आफ शुगर त्रेजरी आफ शुगर वास दिसाइपल आफ दिसाइपल आफ उतुब दीन तुब उद दीन बक्तियार काकी सुने इनका नाम पहले तुब दीन ऐबक ठीक है modern history आपने तो की है ना medieval history सुने इनका नाम कहां पहे तुब दीन ऐबक का नाम सुने मुहमद गोरी का सुने लो मुहमद गोरी का स्लेव था कुटब दीन ऐबक और कुटब दीन ऐबक ने कुटब मिनार बनाया था पर वो कुटब दीन ऐबक के अपने नाम के उपर नी था इनके नाम के उपर था ये एक सूफी सेंट थे उस टाम पे और बाबा फ्रीद इनके डिसाइपल थे ठीक है इनके नाम पे कुत्ब मिनार है कहाँ पे है कुत्ब मिनार दिली में ठीक है नेक्स लिखो He is the first recorded He is the first recorded Poet of Punjabi language First recorded Poet of Punjabi language Recorded Poet का मतलब जिनका हमें पता है ठीक है शायद उसे पहले भी हूँ लेकिन इनके records हमें पता है इनके जो teaching है इनके जो writing है हमें पता है ठीक है next last point लिखो Poetry of Bapa Farid Poetry of Bapa Farid Is preserved in Guru Granth Saab Is preserved in Guru Granth Saab In form of In form of four Shabads And 112 Shlokas Four Shabads and 112 Shlokas ये हो गए Bapa Farid Next Guru Nanak Dev Ji He was also a poet Kabu Adhan Ka Barth 1469 So Liko time period 1469 to 1539 1539 He composed He composed Punjabi vocabulary Punjabi vocabulary From Sanskrit Arabic and Persian Punjabi vocabulary From Sanskrit Arabic and Persian Next Liko Compositions Compositions First Japji Saab J-A-P-J-I Japji Saab Next is Sidh Ghosh Siddh Ghosh Next Next Irtan Sohela Irtan Sohela Last is 12 Maa M-H 12 Maa Done Next Likho Guru Arjun Dev Ji Koonse Number Koonse Number Kyo Guru Tha Yie Anji Fourth Fifth Kya time period Inka 1563 23 To 1606 1563 To 1606 To 1606 He composed Adagrant Sukhmane Sukhmane Sahab And 12 Akhtar 12 Akhtar Next Personality Is Pai Gurdas You are Currently The Only Person In This Conference Pai Gurdas Now Guru Arjun Dev Ji Nene Adagrant Ko Compile Kya Kya Compile Kya Kya Ta Jho Previous 4 Guru Thay And Unkhi Apanine Teaching Pai Gurdas Righ So Likho Pai Gurdas He Was The Punjabi Sikh Writer Punjabi Sikh Writer Preacher Writer Preacher and religious figure, religious figure, next he wrote the first copy of Adhigranth, he wrote the first copy of Adhigranth, it is preserved at, this copy is preserved at Karsam, Kartarpur, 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 2-1 Pakistan, 1-1 Punjab. यह जो पाकिस्तान वाला कर्दारपुर है देट इस लेटर टो गुर्णान अग्डेवजी जो कर्दारपुर कोरीडोर भी बना है नेस्ट लिए कॉमपोजिशन इनकी कॉमपोजिशन कॉमपोजिशन में फस्ट है वारा नेक्स्ट इस सवये वारा एंड सवये नेक्स्ट गुरु गुबिन सिंग जी गुरु गुबिन सिंग 1666 तू 1708 जो इनकी राइटिंग्स थी इनकी कलेक्शन थी उसको गुरु ग्रंथा में ने डाला गया इनका अलग से एक ग्रंथ बनाया गया इसको बोलते हैं दसम ग्रंथ ठीक है वो गुरु ग्रंथ सबसे थोड़ा सा अलग डिफरेंट है और यह दसम मींज 10 जो 10 गुरु की टीचिंग्स है ठीक है तो लेको His collection of writings His collection of Writings is known as Dasamgrant इस में लेखो Compositions Composition में फस्ट है जापसा जाप जे डबल अपी Next is अकाल उस्तत अकाल उस्तत Next is बचित्तर नाटक बचित्तर नाटक बचित्तर नाटक Next is चंडी चरित्र चंडी चरित्र Next is चंडी दी वार Next is खालसाए महीमा खालसाए महीमा और जो इन्होंने लेटर लिगी थी और एंग्जेब को सो क्या बोलते हैं जफर नामा Last is जफर नामा जफर नामा You are currently the only person in this conference Next is बुलेशा ये तो एक फेमस पोईट है सुना होगा गानों में सुना होगा इसमें लिको He was the fakir of fakir of qadri order fakir of qadri order जो सूफिज़म है ना सूफिज़म में different orders है मतब different schools है उसमें different schools है जैसे कि कादri है, सुरावर्दी है, नक्षबंदी है, सरहंडी है ऐसे लग-लग orders थे उसमें से एक order है कादri ये उसको follow करते थे He was disciple of पिंज़ाब जी के? बहु लेट हो तो से हाँ जी अच्छा हम तो खतम होने वाली है मतलब साथी कल और खतम हो जोगी पंज़ाब जी के बैट जो कोई गाली? नहीं सर्थ मैं आपकोई बात नहीं कोई बात नहीं बैठो हम पंज़ाब के important personalities कर रहे हैं लिटराइचर में ठीक है तो लिको ही वाज डिसाइपल आफ शाह इनायत डिसाइपल आफ शाह इनायत नेक्स्ट कॉंपोजिशिशन्स कॉंपोजिशन्स में दोहे बारा माँ दोहे बारा माँ अथवारा ए टी एच वी ए आर ए अथवारा नेक्स्ट लास्ट इस वारिष्शा इनका नाम पे सुना होगा आपने वारिष्शा कहां सुना है क्यों सुना है क्यों फेमस है ये वारिष्शा कौन से सबसे फेमस इनकी पोएम है या स्टोरी है या लिटरेचर है सबसे फेमस जिसके लिए ये मानने जाते हैं फेमस है ये राट जाने सुना हो हाँ तो देख लिए वार्ण इन बार्ण इन जंडे आला शेर खान ये विलेज का नाम है ये आज पी-उके में है पाकिस्तान उक्यूपाइट कश्मीर जहां पे वहां पे पंजाबी सूफी पॉएट पंजाबी सूफी पॉएट ऑफ चिष्टी ओर्डर चिष्टी ओडर जैसे कादरी ओडर है सुरावर्धी वैसे दिफरेंट अर्डर है ही इस फेमस्ली नून एस ही इस फेमस्ली नून एस भानजी शेक्सपियर औफ पंजाब ही सुफिसम का ही ओर्डर है चस्टी ओर्डर है इस फिर्मस्ली नोन है शेक्स्पिर आफ पंजाब इनकी कॉम्पोजीशन में लिख लो थीर रांचा हाँ जी वह असादिवार है गुर्ट एक बहादर की में लिखा होगा गुर्ट एक बहादर में ठीक है तो यह थे सारे पुराने लिट्रेचर जो पोएट्स थे पंजाब में नेक्स टेटिंग लिखो मॉडन लिट्रेचर आफ पंजाब जो मॉडन लिट्रेचर है पंजाब में मॉडर मॉडन ब्रिटिश टाइम के बाद का जो लिट्रेचर है इसमें बहुत सारी नाम है मॉडन लिट्रेचर आफ पंजाब इसमें लिखो इसमें पॉइंट लिखो पंजाब्बी लिट्रेचर पंजाब्बी लिट्रेचर आफ इसमें द्रौत पंजाब इसमें लिट्रेचर ने। एसमें लिट्रेचरapOFF पंजाबी प्रिंटिंग प्रेस इसमें रेजृ स। यह कि consistsystem लिट्रेचर,hésitez was set up at ludhiana, was set up at ludhiana in 1835, in 1835, by Christian missionary, Christian missionaries, यह missionaries कौन थे, यह England से पंजाब में आये थे, यहां पे लोगों को convert करने के लिए, अपनी Christianity को spread करने के लिए, और यह British education ले के आये, जिसके बाद printed material जो है वो famous होने लग गया, जब printing प्रे सेट अप हो गई, 1835 मिलो थे हाँ में, नेक्स पॉइंट लेको, फिर्स्ट पंजाबी दिक्षिनरी इन 1854 in 1854 by by Reverend Newton अब personalities लिखेंगे, ठीक है, फिर्स्ट परस्ट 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 पंजाबी लिखो, पाई काहन सिंग, बहुत important है, पाई काहन सिंग, पाई काहन सिंग, आफ नबबब, पाई काहन सिंग आफ नबब, सिंग सभा मुवमेंट की थी न हमने, याद है कुछ, सिंग सभा मुवमेंट आओ कुछ है की थी कि नहीं की थी शादी तो मेरी थी आप लोग कहां विजी थी सिंग सभा मुवमेंट क्या था जब यहां पर कृष्टन मिशनरी आए उन्होंने कनवर्जन स्टार्ट की तो जो अकाली थे उन्होंने यह सिंग सभा मुवमेंट स्टार्ट की जिसमें जादा-जाद वह अपने सिखिजम को एक्सपैंड करने लग गए डिफरेंट सुसाइटीज बनाके, डिफरेंट गुरुद्वाराज बनाके, जगा जगा पर ठीक है, तो उस मुमेंट में ये जो एक राइटर थे, इनका बहुत बड़ा रोल था उस मुमेंट के टाइम पे इन्होंने सिख डिक्शनरीज, सिख इनसाइकलोपीडिया ऐसे बहुत सारे डिफरेंट लिटरेचर, एक उन्हेंने बुक लिखी जिए, बहुत फेमस हम, हिंदू नहीं, ये बुक का नाम है, उसके ये राइटर है, तो ये उस टाइम की बात है, जब यहाँ पे क्रिस्चैनिटी एक्सपैंड कर रही थी, ठीक है, लिखो फर्स्ट प लीडिंग राइटर ओफ सिंग सभा मूवमेंट, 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 लीडिंग राइट इसमें सारी information होती है तो सिक्षिजम की सारी information और ये बुक जो इसका नाम क्या था गुर्शबद रतनाकर महा कोश इस इस नेम आफ शिक्षिजम की सारी नाम क्या था नेक्स्ट इसी में लिखुएट पॉइंट पब्लिश्ट वर्क्स क्या आके इन्होंने पब्लिश किया फस्ट अम हिंदू नहीं सेकेंड गुर्मत प्रकाश गुर्मत मर्तंड गुर्मत मर्तंड ठीके, जी जी एक ठीक्र नेक्स्ट इस पाईएवीर सिक, यह भी बहुत इंपॉर्टन्ड है ऊक्राफि completa फिर्स्ट पर्स्ट पर्स्ट लेको बॉन एक अम्रिट सर्थ ही इस मेजर फिगर ओफ इस मेजर फिगर ओफ सिक रेनेसा की लिखते रेनेसां से बोलते रेनेसा है र-e-n-e-s-a-n-c-e बोलेंगे रेनेसा का मतलब क्या होता है रिवाईवल रिवर्थ जब हम दुबारा हमारा जनम होता है यह रेनेसा मूवमेंट जो है एक्षुरी वर्ल्ड हिस्ट्री में स्टार्ट हुई थी 13th century में इत modern history बढ़ता है जब modern ideas आए जब लोगोंने logically सोचना स्टार्ट किया जब लोगोंने सोचना स्टार्ट किया कि अच्छा अर्थ वो sun के round घूम रहा है या sun earth के round घूम रहा है अर्थ की shape क्या है different चीज़ों के बारे में science के बारे में art के बारे में paintings के बारे में यह वो time period उसको रहने साथ बोलते हैं तो रहने साथ को मतलब क्याता है revival दी बर्थ जब आपका एक नहा जनम होता है ठीक है इन 1892 इन 1892 ऑप इन 1892 ही सेट अप ही सेट अप प्रिंटिंग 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 and began printing पंजाबी टेक्स्ट बुक्स began printing पंजाबी टेक्स्ट बुक्स for schools first पंजाबी प्ले इसमें first पंजाबी प्ले जिसका नाम था बुक्ड़ा यसार राजा लगदादा सिंग् clicks प्राजा लगदाधा इस्टिंग प्रिंट Cup इस प्रिंटriftณ प्रिंटNews प्रेस इन 1910 इस पॉयंट स्टार्ट इडर पंजब गी पंजब गी वीकली न्यूस पेपर पंजब गी भीकली न्यूस पेपर जिसका क्या नाम था खालसा समिज र हालसा समाचार और यह important क्यों है कि इनको बहुत सारे honors मिले हैं by the central government बतलब दो बहुत important honors मिले हैं एक सहित्य काडमे वार्ड और एक मिला इनको पद्म भूशन जिनको पद्म भूशन मिला हुआ इसलिए important नहीं इसमें लिख लो honors फिस्ट सहित्य अकाडमी अवार्ड यह लिखते अकैडमी हैं लेकिन इस अवार्ड को अकाडमी बोलते हैं सहित्य अकाडमी अवार्ड सहित्य का मतलब क्या होता है literature ठीक है तो यह every year अवार्ड दिया जाता है in different languages हर language को नहीं मिलता हर साल हर साल किसी ना किसी particular language के किसी ना किसी writer को मिलेगा कभी मल्य आलम के राइटर को मिलेगा, कभी हिंदी राइटर को मिलेगा, कभी तेलिबू राइटर को मिलेगा, कभी SME's राइटर को मिलेगा, ऐसी इन को as a Punjabi राइटर मिला था, 1955, निक्स्ट पद्मभूशन, पद्मभूशन इन 1956, और इनको एक और अवार्ड मिला है, निशाने खालसा, निशाने खालसा, वाय पंजाब गवर्मेंट, हम लिए देर 6 एs, उसल किन्साने खालसा, को सोольше किन्सोफ की टूरसारMax तेलिए निशाने तेलिए題, जह राइट च्झारा, कि लाइटर बार्फना।, इındaki तो कुछिए ठीलीटर, कि तो किन्सित्ट्वाशने पालसाच, टिया है, इन किर्पा सागर किर्पा सागर किर्पा सागर उAI च्यचर बैंकर He started his own, he started his own publishing house in Lahore, publishing house in Lahore. मैं लिखो इनके works, क्या क्या लिखा है नो ने, फिर्स्ट इनकी book का नाम है महाराजा रिंजीत सिंग, महाराजा रिंजीत सिंग, सेकंड इस, मान तरंग, मान तरंग, के निक्स्ट इस, तनी रमать जद्यम से, घ्टरिक, मने को निक्ट पैन नेम जोगेडि़ाम जखेए ज़ो, इस नाम से वह अपनी जितनी भी बुक्स है उसको पब्लिश करते हैं ठीक है राइटर्स हुए हमेशा उनका पैन नेम कुछ नगुछ अलग होता है या अपने सरफ सर्नेम होता है पूरा नाम नहीं होता इसमें को ही वास फ्रॉम अम्रिट सर in 1926 he became the president of became the president of Punjabi Sahit Sabha Punjabi Sahit Sabha इस पे लिखो वर्क्स फर्स्ट है केसर क्यारी क्यारी क्या होता है होता है क्यारी kind of kitchen garden ठीक है जो घर पर हमने छोटा सा garden मनाया होता है केसर क्यारी next लिखो फुलनांदी टोकरी ठीक है फुलनांदी टोकरी next is नवा जहान नवा जहान next नूर जहां बादशा बेगम उनकी बुक का नाम है नूर जहां बादशा बेगम किसकी बेगम थी नूर जहां सुना है नूर जहां का नाम किसकी बेगम थी किसकी वाइफ थी साउंड बेटर आई ना दिखाने के ज़रता है आपको लक्टितस की उपर हम लेंगे बस चल रहाया है वो चली जा रहाया चे गया गया जहांगीर की बेगम का नाम था नूर जहां और शाहं जहां की बेगम को क्या नाम था ताज महल यह तो पता होगा ना कि उसने ताज महल बनाया था चलो लास लिखो सूफी खाना सूफी खाना निक्स्ट प्रोफेसर पूरंग सिंग प्रोफेसर पूरंग सिंग की प्रोफेसर पूरंग सिंग प्रोफेसर पूरंग सिंग काई खे उसी कर आि दिस लिएका ऑना ravप सिंह מבनिटर फेसेगर विखोम धरेसक्राणद बुट आतनासिorts and later became Sanyasi He wrote in both Punjabi and English language He wrote in both Punjabi and English Language देशीखले लिखाई अब वर्क्स खुले मेदान खुले लेक and last is spirit of spirit of oriental poetry spirit of oriental poetry सब रैकेट में लिखू English ये इनकी English book थी पहले वाली दो Punjabi books थी oriental का मतलब बता ancient पुरानी poetry की spirit next is Gurbaksh Singh Gurbaksh Singh Pari Dalari Gurbaksh Singh Pari Saliri Gurbaksh Singh Pari Saliri He was Punjabi novelist Punjabi novelist Punjabi novelist French गण्याब बिर्क्राम कर दो डीकिश. स्टरिवाजर बियंच्छ टुर्थ het, इसेजिए उन्थली सेड़ी सेधिए्यät। उन्थलिय था ट्थ्ट्रेमी लुटि टुट्टरीए in 1933 in 1933 he established Preetanagar in Amritsar he established Preetanagar in Amritsar last point he was granted with Sahitya Akademi Sahitya Akademi Fellowship in 1971 Fellowship ka matlab? सब्सक्राइ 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 मुझे पंजाब इन्वर्स्टी की fellowship मिल जाए तो research के लिए fellowship मतलब आपको research के लिए जो government है वो sponsor करती जैसी एक्जाम होता ना NET का एक्जाम होता UGC का तो उसके बाद आप क्या बनते हो GRF Junior Research Fellow उसमें आप research करते हो और आपको monthly stipend में मिलता है और साथ में आपकी वो PhD भी होती है research मतलब PhD होती है legalist इस्वरचंदर नन्दा इस्वरचंदर नन्दा बूं नन कर दापर ु हु का He is known as, क्यूं important है ये, father of पंजाबी ड्रामा, father of पंजाबी ड्रामा, Shakespeare of Punjab कोन है, वारिश है, इनकों बोलते है father of पंजाबी ड्रामा, He wrote first Punjabी stage play, he wrote first Punjabी stage play in 1913, जिसका क्या नाम था, सुहाग, first Punjabी stage play 1913, सुहाग, next is Nanak Singh, Nanak Singh, he was born at Jalem, in Pakistan, Jalem, एक रिवर भी है, next लिखू, he was born as Hindu, Hindu, he was born as Hindu, named Hans Raj, named Hans Raj, and later adopted Sikhism, and later adopted Sikhism, and later adopted Sikhism, he is known as father of Punjabी novel, father of Punjabी novel, he was awarded with सहित्य अकैद्मी अवार्ड, in 1962, for एक मियान दो तलवारा, एक मियान दो तलवारा, इनका नोवल था, जिसके लिए उनको ये अवार्ड मिला था, जब government ने ऐसी किसी personality को honor करना होता न, present government तो वो क्या करती है, उसके लिए एक posted stamp issue कर देती, stamps होती है, ना, जो हम कोई letter post करते हैं, stamp लगाते हैं, तो पर्टिकूल ए परिसनेलिटी के नाम की stamp issue कर देती है, प्रिक है तो ऐसी पंजाब, इंडियन गर्मेंट ने इनके नाम की स्टेंप जो है वो इशु की हुई है तब की थी 1988 में ठीक है तुसमें लिख लो इन 1998 पोस्टेज स्टेंप पोस्टेज स्टेंप वस रिलीज़ इन हिस ओनर पोस्टेज स्टेंप वस रिलीज़ इन हिस ओनर वैसे कोशन आया हुएं PCS में कि इस परसन को सहते गैड में वर्ट कौन से येर में मिला और कौन सी राइटिंग के लिए मिला ऐसे कोशन आते हैं इसलिए चीज़ें इंपॉर्टनट है सारे वैस तो बहुत सारे राइटर्स है पर ये इंपॉर्टनट है पर ये बहुत है अभी दस और है अभी ठीक है बोरो रहे हैं चलो लिको फिर नेक्स्ट प्रफेसर मोहन सिंह प्रफेसर मोहन से ये वस बोन एट मर्दान मर्दान पाकिस्तान मर्दान कमर दान पेड्चान करें पाकिस्तान प्रफेसरの में चलों तेर हहें इंप्र नाट करें आपके हुआए मालक इस अप्राइब असक्तिन है इस अभी लिर्ड डेट लेक्टर अद खाल्सा अपर लिडा टाइब अ फी लिडिज्टर अफ्थे विडियर में टर खाल्सा जब लिडिक फिर्ड़ी स्व पेंड तो यह इस विडिक लेट टूर अप्र अच्टर अबिस ल प्रोफेसर एट पी एए यू कहां पे पी एए यू तेरे पी एए यू पी एए यू है क्या पी यू कहती हूँ तो पता होगा ना पी एए यू कह फिर जाब एग्रिकल्चर यूनिवसिटी कहां पे जहाना प्रोफेसर एट पंजाब एग्रिकल्चर यूनिवसिटी लुथ्याना पी एए यू याद रखना की है क्या है नेक्स्टी वस अवादेड सहित्य अकेडमी अवार्ड सहित्य अकेडमी अवार्ड सहित्य अकेडमी अवार्ड इन नाइटीन फिफ्टी नाइन फॉर वद्दा वेला वद्दा वेला वद्दा वेला वद्दा वेला मतलब बड़ा टाइम last point a cultural मेला is organized a Cultural मेला is organized every year on his name every year on his name इनके नाम पे कल्चिरल मेला और्गनाईस किया जाता है हर साथ ठीक है बाया गर्मेंट अफ पंजाब बस करें आज ठीक है इसके पर बस एक कलास हो रहे है फिर अपको कल्चिरला पार्ट ड़न है फिर रह गई एकॉनमी एकॉनमी से कुछ कोशन्स पूछे नहीं आते है पंजाब जी के में ठीक है एक एकॉनमिक सर्वे आता है एवरी येर स्टेट गर्मेंट जो है बजेट के साथ एकॉनमिक सर्वे इशू करती है एकॉनमी का अगर कोई कोशन आता है एकॉनमिक सर्वे से आता है ठीक है बेसिक एकॉनमी से कोई कोशन नहीं आता है और उसी के अंदर सारी important industries कौन कौन सी है पंजाब की पंजाब में कुछ जादा बड़ी industries नहीं है पंजाब में एक हाउसरी कपड़े की industry है लुध्यारा में ठीक है एक steel की industry है मन्डीगु बिंदगर में और टिकट all वैंट्स की industry है जलंदर में और cycle की industry हो भी लुध्यारा में और और कोई बड़ी industry है पंजाब में अभी जो recent a national plant लग रहा है संग्रूर में एक बायो के तर्वे आएगा तो उसके बाद हम एक लास लगा के इसको डिसकस कर लेंगे क्या क्या चीज़ असमें से इंपॉर्टन थी ठीक है जी क्लियर है चलो